जय श्री कृष्णा। अध्याय दो के श्लोक ग्यारह में भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि तुम शोक ना करने योग्य का शोक कर रहे हो, क्योंकि जिनके प्राण चले गए हैं उनके लिए और जिनके प्राण नहीं गए हैं उनके लिए भी पंडित लोग शोक नहीं किया करते। अब आगे श्लोक बारह में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं, न त्वेवाहं जातु नासं न त्वं नेमे जनाधिपाः, न चैव न भविष्यामः, सर्वे व्यमतः परम। अर्थात किसी काल में मैं नहीं था और तुम नहीं थे या ये राजा लोग नहीं थे, यह बात नहीं है। और इसके बाद यानी भविष्य में मैं, तुम या ये राजा लोग नहीं रहेंगे, यह बात भी सत्य नहीं है। इस श्लोक में भगवान कहते हैं कि मैं कृष्ण रूप से, तुम अर्जुन रूप से और यह सब राजा लोग पहले भी नहीं थे और आगे भी नहीं रहेंगे, पर सत्ता रूप से हम सब पहले भी थे और आगे भी रहेंगे। अर्थात शरीर रूप से ये पहले नहीं थे और ये शरीर रूप से आगे भी नहीं रहेंगे, लेकिन आत्मस्वरूप इनका पहले भी था और ये आगे भी रहेंगे। तात्पर्य कि मैं, तू और ये राजा लोग, ये तीनों शरीर लेकर तो अलग अलग हैं, पर सत्ता को लेकर एक ही हैं। अर्थात इनके अंदर एक ही आत्म तत्व है। शरीर तो इनके पहले भी नहीं थे और बाद में भी नहीं रहेंगे, पर वह जो आत्मस्वरूप है उसकी सत्ता पहले भी थी, बाद में भी रहेगी और वर्तमान समय में भी है। जब ये शरीर नहीं थे तब भी सत्ता थी, और जब ये शरीर नहीं रहेंगे तब भी इसकी सत्ता रहेगी। अर्थात हर काल में, भूतकाल में, वर्तमान काल में और भविष्य काल में आत्मस्वरूप की सत्ता हमेशा विद्यमान रहती है। यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण, मैं, तू और ये राजा लोग, ये कहने का तात्पर्य ये है कि परमात्मा की सत्ता और जीव की आत्मसत्ता एक ही है। अर्थात मैं और तुम दोनों ही एक ही चिन्मय सत्ता हैं, अर्थात दोनों ही एक ही आत्मस्वरूप हैं। अनेक युग बदल जाएं तो भी शरीरी बदला नहीं करते, वह एक जैसा ही रहता है, क्योंकि वह परमात्मा का ही अंश है। शरीर तो बदलता ही रहता है और वह किसी भी क्षण एक जैसा नहीं रहता। और इसके आगे भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को श्लोक नंबर तेरह कहते हैं, जिसमें वो कहते हैं, देहिना अस्मिन यथा देहे कौमारम यौवनम जरा तथा देहांतर प्राप्ति धीर तत्र न मुह्यति। अर्थात देहधारी के इस मनुष्य शरीर में जैसे बालकपन, जवानी और वृद्धावस्था होती है, ऐसे ही दूसरे शरीर की प्राप्ति होती है। और इस विषय में धीर मनुष्य मोहित नहीं हुआ करते।
अर्थात शरीर कभी एक रूप रहता ही नहीं और आत्मसत्ता कभी अनेक रूप होती ही नहीं। शरीर जन्म से पहले भी नहीं था, मरने के बाद भी नहीं रहेगा और वर्तमान काल में भी वह प्रतिक्षण मर रहा है। वास्तव में गर्भ में आते ही शरीर के मरने का क्रम यानी परिवर्तन शुरू हो जाता है। बाल्यावस्था मर जाए तो युवावस्था आ जाती है, युवावस्था मर जाए तो वृद्धावस्था आ जाती है और वृद्धावस्था मर जाए तो देहांतर अवस्था यानी दूसरे शरीर की प्राप्ति हो जाती है। यह सब अवस्थाएँ शरीर की हैं। बाल, युवा और वृद्ध ये तीनों अवस्थाएँ स्थूल शरीर की हैं और देहांतर की प्राप्ति सूक्ष्म शरीर तथा कारण शरीर की है। परंतु जो आत्मस्वरूप की सत्ता है वह इन सभी अवस्थाओं से अतीत है। अवस्थाएँ बदलती रहती हैं, लेकिन आत्म तत्व का वह स्वरूप वही रहता है। इस प्रकार शरीर विभाग और सत्ता विभाग को अलग-अलग जानने वाला तत्वज्ञ पुरुष कभी किसी अवस्था में भी मोहित नहीं होता। जन्मना और मरना हमारा धर्म नहीं है, यह शरीर का धर्म है। हमारी आयु अनादि और अनंत है, जिसके अंतर्गत अनेक शरीर उत्पन्न होते हैं और मरते रहते हैं। उदाहरण के लिए, जैसे हम अनेक वस्त्र बदलते रहते हैं, पर वस्त्र बदलने पर हम नहीं बदलते, ठीक ऐसे ही अनेक योनियों के जा, जा, में जाने पर भी हमारी जो नित्य सत्ता है वह ज्यों की त्यों ही रहती है। हमारा जीवन किसी एक शरीर के अधीन नहीं है। असंग होने के कारण ही हम अनेक शरीरों में जाने पर भी वहीं रहते हैं, पर शरीर के साथ संग मान लेने के कारण हम अनेक शरीरों को धारण करते रहते हैं। अर्थात यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि यदि हम शरीर के साथ मोह रखते हैं तो फिर हमें अनेक शरीरों को धारण करना पड़ता है, और जब हमारा शरीर के साथ मोह समाप्त हो जाता है तभी हमें मोक्ष की प्राप्ति होती है और तभी हम जन्म और मृत्यु के बंधन से मुक्त हो पाते हैं। श्लोक नंबर बारह में भगवान यही हमसे कह रहे हैं कि हम, हमारी जो आत्मसत्ता है वो हमेशा थी, हमेशा रहेगी। वो पहले भी थी, वो आज भी है और वो भविष्य में भी रहेगी। और ये जो हमारा शरीर है ये हमेशा हमेशा ही बदलता रहता है और इस शरीर की में बदलाव हमेशा होते रहते हैं, जैसे बालकपन, युवावस्था और फिर वृद्धावस्था, और वृद्धावस्था के पश्चात मृत्यु होती है और उस मृत्यु के पश्चात हम फिर नया वस्त्र या नया शरीर धारण करते हैं। लेकिन इन सब करने के बावजूद भी हमारा आत्म तत्व वही रहता है, क्योंकि वह सदा के लिए ही नित्य है और वो हमेशा एक ही रहता है।
और इन बातों से धीरवान मनुष्य, बुद्धिमान मनुष्य कभी मोहित नहीं हुआ करते हैं। इसलिए हमें धैर्यवान मनुष्यों की तरह इस बदलती हुई शरीर की अवस्था से मोहित नहीं होना चाहिए और हमेशा यह मानना चाहिए कि हमारा जो आत्म तत्व है उसकी सत्ता हमेशा एक ही रहती है। वह आदिकाल से एक है और आगे अनंत काल तक भी वही रहने वाली है। उसमें क्षण भर भी चेंज नहीं होता, उसमें बदलाव नहीं आता। अगले वीडियो में हम आगे के श्लोकों पर चर्चा करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। जय श्री कृष्णा।